राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक तंत्र मंत्र से जुड़ी कहानी। दोस्तों, यह कहानी केवल मनोरंजन के लिए है, किसी भी अंधविश्वास को बढ़ावा नहीं देती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। सौरिता और उसके पति आशीष की शादी अभी नई नई हुई थी। दोनों ही अपनी नई नई शादी से खुश थे। आशीष की माँ थोड़ा सा कम खुश थी क्योंकि सौरिता उनकी पसंद की बहू नहीं थी। आशीष और सौरिता का प्रेम विवाह हुआ था। आशीष की माँ अपने घर के लिए जो सौरिता नहीं बल्कि अपने ही जैसी एक बहू लाना चाहती थी, लेकिन सौरिता एक बंगाली लड़की थी जो कि आशीष की माँ को खटकती थी। वह यह बात अपने चेहरे पर जाहिर नहीं होने देती थी क्योंकि वह जानती थी उनका बेटा इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं होगा। वह जानती थी कि उनका बेटा सरिता से बहुत प्यार करता है और उसके बारे में कुछ गलत नहीं सुन सकता। सरिता और आशीष की शादी को अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ था। बातों ही बातों में सरिता हमेशा आशीष को यही कहती थी कि उसे बंगाल बहुत पसंद है, कोलकाता बहुत पसंद है। हालांकि आशीष रहता तो आसाम में था, पर अपनी पत्नी सरिता की हर इच्छा को सुनता भी था और पूरी करने की कोशिश भी करता था। सरिता यही जानती थी कि आशीष उसकी हर इच्छा पूरी करने की कोशिश करता है और उसकी कोलकाता जाने की इच्छा भी कभी ना कभी जरूर पूरी होगी। सरिता जानती थी कि वह वहाँ शायद रह ना पाए क्योंकि उसका घर तो आसाम में है, पर वह जरूरी नहीं था कि वो वहाँ बस जाना चाहती थी। वह तो बस कोलकाता देखना चाहती थी। पता नहीं क्यों सरिता के अंदर कोलकाता को लेकर इतना पागलपन था कि वह समझ ही नहीं पाती थी। एक दिन अचानक आशीष बहुत खुश घर वापस आया और आते ही सरिता को जो उसने अपनी बाहों में भर लिया। सरिता ने मुस्कुराते हुए आशीष को एक तरफ पलटकर पूछा, क्या बात है आशीष, आज बड़े खुश लग रहे हो, कोई खास बात है क्या? आशीष ने भी कहा, सरिता आज खास बात तो है ही, पहचानो तो जानो कि क्या खास बात हो सकती है। सरिता कहने लगती, लगता है आपका प्रमोशन हो गया है। आशीष कहने लगा, अरे वाह क्या बात है, मेरी पत्नी तो मेरे मन की सारी बातें जान लेती है। हाँ सरिता, मेरा प्रमोशन मिला है, लेकिन उससे भी खास एक बात और है, जानती हो क्या? वह खास बात यह है सरिता, मुझे प्रमोशन के साथ साथ कोलकाता में रहने का मौका मिल रहा है, तुम्हारी पसंदीदा जगह। अब वहाँ जाकर हम रहेंगे। तो बताइए सरिता मैडम कैसा लग रहा है?
सौरिता कहने लगी, क्या बात है, अच्छा तो लग रहा है, लेकिन आप मुझे सौरिता मैडम क्यों कह रहे हैं? आपके मुंह से सौरिता ही अच्छा लगता है, या शुरू आप बोलते हो तो वो मुझे अच्छा लगता है। आशीष तो फटाफट अपनी तैयारी करने लगा और सौरिता से कहने लगा, तुम भी अपनी फटाफट पूरी तैयारी कर लो और शॉपिंग भी कर लो। अब हम दोनों चले कोलकाता। तो बताइए मैडम आपको कैसा लग रहा है? तो सौरिता बोली, अच्छा लग रहा है ना, अपने सपनों के शहर जा रही हूँ तो किसे अच्छा नहीं लगेगा। सौरिता कहने लगे, क्या कहूँ आशीष, ऐसा लग रहा है जैसे ना मेरे सपनों को तो पर लग गए हैं। अब मेरा सपना पूरा होने वाला है, मैं जाऊंगी अपने शहर। पता नहीं क्यों मुझे कलकत्ता बहुत ही पसंद है। मैं कभी कोलकाता शहर गई तो नहीं हूँ, पर पता नहीं क्यों ऐसा लगता है जैसे कि कोलकाता शहर तो मेरा अपना ही है। तो आंसू मैं क्या समझूं, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं मैं खुश हूँ। अब मैं कोलकाता जाने का सपना जब मेरा पूरा हो जाएगा और मुझे ना तो अब वो जोश आ रहा है, ना ही शॉपिंग करने का मन कर रहा है। मेरा मन कर रहा है कि जाऊं, शॉपिंग कर लूं और सारी पैकिंग भी कर लूं। तुम्हें पता है आंसू, हम लोगों की ब्लॉगिंग ना कोलकाता की ही है। हम पता नहीं क्यों मेरे पेरेंट्स और मेरे दादू मुझे वहाँ जाने नहीं देते हैं। मुझे समझ नहीं आता कोलकाता शहर में ऐसा क्या है जो वो मुझे वहाँ जाने नहीं देना चाहते हैं। पता नहीं दादू कोलकाता शहर क्यों छोड़कर आ गए। कई साल बीत चुके हैं हम लोगों को कलकत्ता शहर छोड़े हुए, पर जब से वह शहर छोड़ा है ना, मेरे घर से कोई भी वहाँ नहीं गया है और ना ही मुझे जाने देते हैं। बाकी कोई तो जाना नहीं चाहता आंसू, पर मैं जाना चाहती हूँ, फिर भी मुझे वहाँ ज-, कभी जाने नहीं दिया गया। अब तुम मुझे वहाँ लेकर जा रहे हो, मेरा सपना पूरा हो जाएगा। आशीष बोला, तो जाओ सौरिता, रोका किसने है, जाओ फटाफट शॉपिंग कर लो, जो जो तुम्हें पसंद आए वह खरीद लो और फटाफट से अपनी पैकिंग कर लो। पर तुम कुछ दिनों बाद जाओगी, अभी नहीं। मैं वहाँ जाकर सारी तैयारियां देख लूँ, कहाँ रुकना है, कैसे रहना है, वहाँ पर क्या-क्या अरेंजमेंट हुए हैं मेरी कंपनी की तरफ से, वह सब मैं एक बार चेक कर लूँ। उसके बाद फिर हम दोनों चलेंगे कोलकाता, ठीक है ना? तो वह कहने लगी, हाँ लेकिन माँ जी से पूछ लो, चलेंगे तो उन्हें कोई दिक्कत तो नहीं है।
तो आशीष कहने लगा, ओके जैसा आप कहो, तो आप पहले चले जाना। सौरिता कहने लगी, वहाँ सारे अरेंजमेंट देख लेना, आप पहले से ही जो वहाँ पर तैयारी कर लो और मैं फिर वहाँ पर बाद में आपके साथ जाऊँगी। तो जनाब पहले आपकी ही तो पैकिंग करनी पड़ेगी ना। आशु आशीष कहने लगा, अरे वाह क्या बात है सौरिता, मेरी बीवी तो बड़ी स्मार्ट है, तो पहले मेरी पैकिंग कर देना, फिर अपनी तैयारी करना और मम्मी को मैं बता दूंगा, पर तुम उनसे बात जरूर कर लेना, ठीक है ना। तो सौरिता बोली ठीक है। मैं वो कहने लगी, लेकिन मैं क्या बात करूंगी मम्मी से, आप तो जानते ही हैं मम्मी मुझसे खुश नहीं रहती, मम्मी को मुझ पर हमेशा गुस्सा ही आता है, मेरी कोई बात भी उन्हें पसंद नहीं आती, आप ही बोल दीजिए जो बोलना है, मैं उनसे कुछ नहीं बोलूँगी। तो आशीष कहने लगा, अरे नहीं नहीं सौरिता, तुम्हें गलतफहमी है, मम्मी तुम्हें पसंद करती है, ऐसी कोई बात नहीं है ना, तुम्हें जैसा लग रहा है ऐसा कुछ नहीं है। मम्मी तुम्हें पसंद नहीं करती है, तुमसे गुस्सा रहती है, तुम्हें हर बात पर बस ताने मारती रहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है सौरिता। वह तो कोई भी हो तुम्हारी, कोई भी होती तुम्हारी जगह तो वो ऐसे ही रहती। अगर उन्हें कोई बात गलत लगेगी तो वो तुमसे कहेंगी, इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है, मम्मी ही तो हैं। सौरिता बोली, तो अच्छा ठीक है, मैं बात कर लूँगी। तो आशीष बोला, अच्छा यह बताओ क्या बोलोगी? सौरिता बोली, मैं कहूँगी मम्मी इनका कोलकाता ट्रांसफ़र हो गया है कंपनी की तरफ से और ये मुझे साथ ले जाना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ इनको दिक्कत होगी, तो क्या मैं इनके साथ चली जाऊँ, यही कहूँगी ना। तो आशीष कहने लगा, सही जा रही हो, यही कहना ठीक है। और वो हंसने लगा। तो वह कहने लगा, कहने लगी, तुम भी ना कितनी डरती हो मम्मी से, माँ तुम्हें भी उतना ही मानती है जितना माँ मुझे मानती है। तुम उनसे कैसे भी यह बात बोल दोगी तो वह तुमसे गुस्सा नहीं करेगी सौरिता, और तुम बिल्कुल भी मन में हिचक मत रखो। सौरिता बोली, जानती हूँ कितना मानती हैं, बात तो मुझे ही करनी पड़ेगी ना, आपको तो करनी नहीं है। आप अपनी माँ से बात करके चले जाएंगे, अपनी माँ से बात करें, मैं किसी को क्या दिक्कत होती है अपनी माँ से बात करने में जो आपको दिक्कत हो रही है, किसी को क्या प्रॉब्लम होती है। अभी हमारी शादी को एक साल भी नहीं हुआ है, माँ और मेरे बीच में कोई केमिस्ट्री नहीं है। आशीष बोला, अच्छा ठीक है, तुमको जैसे बोल रहा हूँ तुम वैसा ही बोल देना, ठीक है ना। अभी बात दिल पर ना लो यार, मुंह मत फुलाओ, चलो खाने में क्या बनाया है यह बताओ और माँ को बुलाओ। तो।
तो सौरिता बोली, खाने में मैंने राजमा चावल बनाए, ठीक है मैं माँ को बुला के लाती हूँ, आप हाथ मुंह धोकर टेबल के पास आइए। सौरिता अपनी सास को बुलाने चली जाती है और खाना लेकर आ जाती है। टेबल पर खाना लगाने लगती है। सब लोग खाना खा रहे थे और बातें कर रहे थे। सौरिता की सास कुछ थोड़ी सी सख्त और गंभीर थी, लेकिन सौरिता और आशीष अभी भी बातें कर रहे थे। सौरिता की सास को सौरिता बिल्कुल नहीं पसंद थी, क्योंकि वह अपने हिसाब की बहू लाना चाहती थी, लेकिन सौरिता उनके बेटे की पसंद थी। इन दोनों ने लव मैरिज की थी। अब ना चाहते हुए भी उन्हें इस शादी को एक्सेप्ट करना पड़ रहा था और अपने बेटे की हर बात माननी पड़ रही थी। हालांकि वह चाहती थी उनका बेटा उनकी पसंद से शादी करे और उनके घर में उनकी पसंद की बहू आए, क्योंकि सौरिता लव मैरिज करके आई थी तो वह अपन उनके मन को बिल्कुल नहीं भाई थी। सौरिता के लिए उनका दिल जीतना मानो दांतों तले लोहे के चने चबाने जैसा था। जब नई नई शादी हुई थी, सौरिता ने उनको खुश करने की हर नाकाम कोशिश की, पर सौरिता के हाथ हार ही लगती थी। समय से अपना काम करती, अच्छा अच्छा खाना बनाती, तैयार होकर रहती, पर फिर भी उसकी सास को उसमें कुछ भी पसंद नहीं आता था, क्योंकि वह उनकी पसंद की ही नहीं थी। वह चाहती थी बस बहू हो तो बस मेरे पसंद की हो, और जब मेरे पसंद की ही नहीं तो उसकी कोई भी चीज़ उन्हें पसंद ही क्यों आती। वह उसमें कुछ पसंद करना ही नहीं चाहती थी। उनके मन में बस यह बात बैठ गई थी, यह मेरे पसंद की बहू नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं है। वह यह जानने की कोशिश ही नहीं कर रही थी कि वह कितनी कोशिश कर रही है उनके हिसाब से ढल सके, पर उनके हिसाब से ढल नहीं पा रही थी। अब ऐसा वक्त आ गया कि सौरिता ने कोशिश करनी छोड़ दी थी। अब वह हर चीज़ अपने हिसाब से करने लगी, अपने हिसाब से रहने लगी, अपने हिसाब से बनाने लगी। खाने की टेबल पर खाते खाते बातें होने लगी। बातों बातों में आशीष ने अपनी माँ को बताया, माँ उसकी कंपनी ने उसे का जो ट्रांसफ़र कर दिया है, ट्रांसफ़र के चलते उसे कोलकाता शहर जाना पड़ेगा और वह अपनी पत्नी को साथ लेकर जाना है। यह सुनते ही आशीष की माँ दुखी हो गई। उन्हें लगा कि अब यहाँ अकेले वो रह जाएंगी। उन्होंने कहा, ठीक है बेटा तुम जाओ और साथ में इसे भी लेकर चले जाओ, मैं यहाँ अकेले मैनेज कर लूँगी, पर हाँ मुझसे रोज़ फ़ोन पर बात करते रहना, तुम्हारी चिंता लगी रहेगी मुझे, तुम बहुत याद आओगे, बताओ तो कब जाना है। आशीष बोला, माँ ज़्यादा वक्त नहीं है, बस अगले हफ्ते जाना है, कंपनी की तरफ से प्रेशर आ रहा है।
एक हफ्ते के बाद वहाँ मेरी ज्वाइनिंग है, तो पहले मैं वहाँ जाकर सारी तैयारियाँ देख लूँगा, हर चीज़ देख लूँगा, उसके बाद मैं सौरिता को अपने साथ लेकर जाऊँगा। सौरिता उसके साथ पहले जो आपके साथ ही रहेगी, मैं बाद में इसे आकर ले लेकर जाऊँगा। तो उसकी माँ बोली आशीष की, ठीक है बेटा, तुम वहाँ जाकर सारी तैयारियाँ देख लो, उसके बाद इसे अपने साथ लेते चले जाना। आशीष की पैकिंग हो गई थी और आशीष अपने फ्लाइट में बैठकर कोलकाता के लिए निकल गया और सौरिता उधर अपनी सास के साथ घर में रुक गई थी। आशीष वहाँ जाकर देखता है वहाँ हर प्रकार का अरेंजमेंट हो रखा था, सारे अरेंजमेंट्स हो चुके होते हैं, इसलिए आशीष जो सौरिता को फ़ोन करके कहता है कि सौरिता तुमको एक हफ्ते इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुमको दो दिन बाद ही लेने आ जाऊंगा, यह बात माँ से बता देना। सौरिता कहती है ठीक है। सौरिता और आशीष दोनों कोलकाता के लिए निकल जाते हैं। दोनों कोलकाता पहुंच गए। सौरिता कोठी को देखती है तो बेहद खुश हो जाती है, उसकी आंखों में चमक आ जाती है। सौरिता कोठी के अंदर कदम रखती है, कदम रखते ही एक हवा का झोंका सौरिता के खुले बालों को हिला देता है और फिर अचानक से फिर हवा थम जाती है। सौरिता की आंखें बड़ी हो जाती हैं, वह पूरी कोठी को जैसे अपनी आंखों में समा लेती है। ऐसा लगता है जैसे कि वह पहली बार यहाँ नहीं आई, वह इस कोठी के चप्पे चप्पे को जानती है, वहाँ की मिट्टी की खुशबू को पहचानती है। ऐसा नहीं लग रहा था जैसे सौरिता ने यह जगह पहली बार देखी हो, ऐसे लग रहा था जैसे सौरिता यहीं रहती है। वह भी कुछ दिनों से ही नहीं बल्कि इस जगह को कई सालों से जानती हो। बड़ी अजीब बात थी। आशीष सौरिता को ऐसे देखता है तो उसे कोई शक नहीं होता, क्योंकि उसे लगता है कोठी है ही इतनी सुंदर। सौरिता उसे जो आंखें फाड़ फाड़ कर देख रही है और कोठी की सुंदरता ऐसे ही देखते बनती थी। साफ सफाई भी बहुत अच्छी हो रखी थी। इतने में सौरिता रुकते हुए नई चाल में कोठी में दाखिल होती है और अपने हाथ को इस तरीके से घुमाती है मानो उसने बंगाली साड़ी पहनी हो, जबकि सौरिता ने सूट पहन रखा था। वह अपने दुपट्टे को एक हाथ से घुमाती है और अपने कंधे पर रखते हुए जैसे बंगाली औरतें अपनी साड़ी का पल्लू रखती हैं। सौरिता चलते चलते सीढ़ी पर कदम रखती है और अपने हाथ को उसकी रेलिंग पर रखती हुई बंगाली गाना गुनगुनाती हुई बालों को एक तरफ करके चलने लगती है। इतने में आशीष उसे देखकर कहता है, अरे मैडम आपका सामान भी रखा हुआ है।
सौरिता आशीष की तरफ देखकर कहती है, तो लेते आइए ना। आशीष अपने माथे पर हाथ मार देता और कहता है, चलो लेकर अंदर मैडम तो चली। अब तक गोपाल काका आ जाते हैं और कहते हैं, साहब आप अकेले कहाँ तक चलेंगे, सारा सामान मैं भी ले चलता हूँ। गोपाल काका कमरे में आशीष और सौरिता का सामान रखवा देते हैं। आशीष सौरिता को ढूंढते हुए बालकनी में पहुंचता है और कहता है, अरे मैडम आज सिर्फ घूमना फिरना ही है या फिर कुछ खिलाएंगी, या आज मेरा उपवास कराना है, हमको कुछ खाने को मिलेगा कि नहीं? सौरिता कहती है, हाँ बाबू खाने को भी मिलेगा। तो सॉरी सौरिता जो अपनी बंगाली भाषा में भी कहती है, हाँ बाबू की खोबे। तो आशीष को हंसी आ जाती है और कहता है, सौरिता यह क्या तुम तो बंगाली बोल रही हो यार, तुम्हें तो बंगाली नहीं आती है, तुम्हारी मम्मी बंगाली नहीं है और I know यह बंगाली का भूत कहाँ से आ गया। चलो अच्छी एक्टिंग बंद करो अब और सोचो कि क्या खाना है। तो सौरिता कहती है, ए की बाबू तुम के हमी। आशीष अब जोर जोर से हंसने लगता है और कहता है, बस बस करो सौरिता यार, एक ही दिन में सारी बंगाली बोलोगी क्या, चलो यार खाना खाते हैं, कुछ बनवाते हैं गोपाल काका से, या तुम बनाकर खिलाओगी मुझे। तो सौरिता कहती है, आप हमको जो सौरिता क्यों बोल रहे हैं, हमको पारो बोलो। आशीष कहते हैं, ओहो कोलकाता आते ही, अरे वाह मेरी पारो, चलो यह बताओ क्या खाना है। सौरिता कहती है, चिंता छोड़ दो कि आपको क्या खाना है, वह हम देखेगा, हम आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी हम जाता है गोपाल काका से बात करेगा और देखेगा कि क्या बना सकता है। तो आशीष कहता है ओके, और डिनर तैयार हो जाता है और सौरिता आशीष को डिनर करने के लिए बुलाती है। आशीष कहता है, अरे वाह आज तो खुशबू तो बहुत बढ़िया आ रही है, तो क्या बनाया है मैडम ने बताइए या खुद ही देख लूं। सौरिता कहती है, फिश करी बनाया है, खाकर बताना कि कैसा बना है। आशीष थोड़ा अजीब रिएक्शन देता है। आशीष का फेवरेट चिकन है, बट वह फिश भी बहुत मन से खाता है, पर उसको अजीब यह बात लगती है सौरिता ने फिश बनाई है। सौरिता जो कि नॉनवेज को टच भी करना पसंद नहीं करती थी, जो कि यह कहती थी अगर नॉनवेज खाना है तो आप बाहर खाइए, घर में नॉनवेज नहीं बनेगा। वह सौरिता के लिए फिश बनाकर लाई थी और वही सौरिता आज नॉनवेज बना रही है, वह भी इतनी लजीज कि उसकी खुशबू इतनी अच्छी लग रही थी, मन कर रहा था कि बस प्लेट में आए और सीधे पेट में चला जाए। सौरिता और फिश करी कैसे सौरिता ने कब बनानी सीखी? वह यही सोच रहा था। अरे यार, मैं भी ना ज़्यादा सोच रहा हूँ, आशीष सोचने लगा। सौरिता ने नहीं, गोपाल काका ने बनाई होगी, फिर उसने मन ही मन कहा। सौरिता खाना सर्व कर रही होती है कि उस घर के मालिक भी आ जाते हैं। सौरिता को देखकर बड़ा अजीब रिएक्शन देते हैं। ऐसे लगता है जैसे वह सौरिता को पहचान रहे हैं। सौरिता को उन्होंने पहले भी देखा हुआ है। उनके रिएक्शन को देखकर आशीष को समझ नहीं आता, लेकिन हाँ, सौरिता से उनका इंट्रोडक्शन कराता है। अब तक आशीष उसका नाम ही जानता था तो उस घर के मालिक से कहता है, यह मेरी वाइफ सौरिता है और सौरिता यह घर के मालिक हैं जो आउट हाउस में रहते हैं यहीं पर, और हम लोगों के साथ हमेशा यहाँ ज्वाइनिंग करेंगे, खाने में कुछ ना कुछ हेल्प चाहिए होगी तो बताओ। यह घर के मालिक हैं और बुजुर्ग भी, तो हम लोगों की हेल्प बहुत हो जाएगी। इतने में सौरिता के मुंह से निकलता है शब्द सातियों की। अपना नाम सौरिता के मुंह से सुनकर उस घर के मालिक की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। उसे लगने लगता है कि कोई अनहोनी होने वाली है। इतिहास उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसके सारे गुनाहों की सजा मिलेगी। सजा तो कई सालों से वह भुगत रहा है, पर अब उसका गुनाह सबके सामने आने वाला है, जो कि कोई नहीं जानता। जिस शहर में रहता था वहाँ उसकी बड़ी इज्जत थी, क्योंकि कोई सच्चाई नहीं जानता था। लेकिन अब यह सच्चाई सबके सामने आ जाएगी। यह सजा तो और बड़ी हो जाएगी। साथियों की कहीं ना कहीं मन ही मन डरने लगता है। सौरिता उस घर के मालिक की तरफ ऐसे देख रही थी कि उसकी दृष्टि में खिन्नता भरी थी। उसे लग रहा था अगर उसे मौका मिले तो वह इस इंसान को यहीं मार दे। उसे ऐसा क्यों लग रहा था? यह बड़ा ही अजीब था। बड़ी मुश्किल से खाने की टेबल पर शांति थी। सबने खाना खाया और सब लोग सोने जाने लगे। सौरिता मुस्कुराकर प्यार से आशीष की तरफ देखती है और कहती है, आप भूल गए ना, हमारा कमरा नीचे नहीं ऊपर है, सबसे सुंदर कमरा इस कोठी का, आपको याद नहीं? आशीष को थोड़ा सा अजीब लगता है कि सौरिता अपने मन से ऊपर के कमरे में क्यों जा रही है। यह घर तो हमारा है ही नहीं, हम यहाँ सिर्फ कंपनी की तरफ से रहने आए हैं। मैं मानता हूँ कि हमें यहाँ पर पूरा राइट है, फिर भी हमें थोड़ा सा इनका भी ध्यान रखना चाहिए। और सौरिता यह क्यों कह रही है हमारा कमरा ऊपर की तरफ है? अचानक से सौरिता का पैर फिसलता है और उसके मुंह से आवाज़ निकलती है, आहा।
और तब तक आशीष तेजी से आता है और सौरिता को पकड़ लेता है। जब घर के मालिक यह नज़ारा देखते हैं तो वह और दहल जाते हैं, क्योंकि यह नज़ारा उन्होंने पहली बार नहीं देखा था। उन्हें लगा कि इतिहास खुद को दोहरा रहा है। मान सकते हैं कि सौरिता उसके जैसी थी। यह सब कुछ भी सौरिता के साथ कैसे हो रहा है? यह तो सौरिता के ना रहते हुए भी इस घर में मौजूद है। सौरिता से पहले भी थी और सौरिता के बाद भी रहेगी। फिर सौरिता इसकी जैसी इतनी कैसे है? आशीष सौरिता को लेकर सोने चला जाता है। अचानक आधी रात को आशीष की आंख खुलती है। आशीष देखता है सौरिता उसके पास नहीं है। वह सौरिता को ढूंढने निकल जाता है। सौरिता को ढूंढते ढूंढते उसे अपने कानों में एक मीठी सी लोरी सुनाई देती है, बंगाली लोरी। वह थोड़ा सा अजीब महसूस करता है क्योंकि एक औरत की आवाज़ है। उसे लगता है इस घर में तो ऐसी कोई औरत है ही नहीं, और सौरिता आधी रात को क्यों जगी है? जगी भी है तो लोरी क्यों गा रही है, और लोरी किसके लिए? और अगर वह सौरिता नहीं है तो कौन है? कौन है दूसरी औरत जिसे हम लोग नहीं जानते अभी तक, और वह इस घर में भी रह रही है? चलते चलते आशीष अपने बगल के कमरे में पहुंच जाता है। देखता वहां पर सौरिता किसी को सुला रही है और लोरी गा रही है। आशीष को बड़ा ही अजीब लगता है। वह कहता, सौरिता। सौरिता उसको चुप रहने का इशारा कर देती है। थोड़ी देर बाद सौरिता वापस आशीष के पास आती है और कहती है, सो गई हमारी बेटी। आशीष को बड़ा अजीब महसूस लगता है। बेटी? हमारी तो कोई बेटी नहीं है, हमारे तो बच्चे भी नहीं है, हमारे बच्चे कब हुए? हमारी शादी को तो एक साल भी नहीं हुआ। सौरिता सौरिता मुस्कुराते हुए आशीष की तरफ देखती है और कहती है, क्या अनर्व, आप भी अपने बच्चे भूल गए हो? अपनी एक लड़की है, उसका नाम है परिधि, एकदम परी जैसी दिखती है। अपनी बेटी बड़ी मुश्किल से सुला कर आई हूँ। यह सुनते ही आशीष की नींद उड़ गई। वह सोचने लगा कि आखिर सौरिता को क्या हुआ है, इतना अजीब क्यों बिहेव कर रही है। माना वह बंगाली गाना गाने लगी है, माना वह बंगाली चाल भी चलने लगी है, मान लिया वह फिश बनाने लगी है, मगर वह बच्चे वाली बात कहाँ से आ गई? हमारे कोई बच्चे तो नहीं है। आखिर सौरिता किस बच्चे की बात कर रही है? यह तो आशीष के लिए बड़ा अजीब बात थी। आशीष सौरिता को देखता है। सौरिता बेफिक्र होकर अपनी नींद में खोई हुई है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो।
पर यहाँ आशीष की तो नींद ही उड़ गई। हमारे कोई बच्चे नहीं है सौरिता, किसकी बेटी को सुलाकर आई हो? और बेटी, वहाँ तो कोई बच्चा था ही नहीं। कहीं सौरिता डिप्रेशन में तो नहीं जा रही है? सौरिता को बच्चे की कमी तो नहीं लग रही, लेकिन शादी से इतनी जल्दी बच्चे की उम्मीद तो सौरिता नहीं करेगी। पर फिर बच्चे के बारे में सोचकर लोरी गाकर तकिए को सुलाना बड़ा ही अजीब था। उसे लग रहा था आखिर ऐसा क्यों कर रही है सौरिता। अब आशीष को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वह समझना तो चाह रहा था, लेकिन समझना तो यह उसके बस से बाहर का था। अब आशीष को लगने लगा, यह मुझे समझ नहीं आएगा, यह तो मुझे अपनी माँ से ही बात करनी पड़ेगी। आखिर मेरी माँ भी तो एक औरत है, वह समझ सकती है सौरिता ऐसा क्यों महसूस कर रही है। यह सोचते सोचते आशीष की आंख लग गई और आशीष सो गए। अचानक आधी रात को किसी बच्चे के रोने की आवाज आने लगी। सौरिता फिर उठकर चली गई। आशीष को बहुत अजीब लगने लगा। आशीष ने कुछ कहा नहीं। उसे लगा शायद सौरिता के अंदर का डिप्रेशन भी हो सकता है। वह कल माँ से बात करेगा और सौरिता के बारे में सारी बात अपनी माँ से पता करेगा कि आखिर बात क्या है। आशीष सुबह देर से उठा और अंगड़ाई लेने लगा, जैसे उसके शरीर में बहुत दर्द हो रहा हो। रात को अच्छे से न सो पाने की वजह से आशीष के शरीर में कुछ दर्द महसूस हो रहा था और काफी थकान भी लग रही थी। तब तक गोपाल काका आशीष के लिए चाय बनाकर उसके कमरे में ले आए। आशीष गोपाल काका से सौरिता के बारे में पूछता है। गोपाल काका कहते हैं, आशीष बाबा, सौरिता जी तो किचन में है, खाना बना रही है। आशीष यह जानकर हैरान हो जाता है, क्योंकि सौरिता को खाना बनाने का कोई शौक नहीं था, इसलिए तो खाना भी कुछ खास नहीं बनाती थी, लेकिन ठीक ठाक बना लेती थी। यहाँ तो माँ भी नहीं है, सौरिता किचन में क्या कर रही है? आशीष चाय का कप उठाता है और चुस्की लेता हुआ गोपाल काका जा रहे होते हैं तो आशीष उनको आवाज देता है, गोपाल काका चाय खूब बढ़िया बनी है। गोपाल काका बोले, आशीष बाबा इसके लिए आप बहू जी को थैंक यू बोलो, वही उन्होंने ही चाय बनाई है आपके लिए। आशीष सोचने लगा, इतनी अच्छी चाय और आपकी बहू जी ने झूठ तो नहीं बोल रहे काका, उसे चाय बनानी नहीं आती है। तो काका कहने लगे, अरे बाबा हम क्यों झूठ बोलेगा, ये बहू जी बनाया है। तो आशीष कहने लगा, ओके ओके, और चाय की चुस्कियां भरने लगता है और मन में सोचने लगता है कि आंखें तो सौरिता को आखिर हुआ क्या है, आखिर बात क्या है। और कोलकाता में उसके तो आते ही सुर बदल गए। मैडम बड़ा अच्छा खाना बनाने लगी है, चाय भी बड़ी अच्छी बनाने लगी है, मेरे बिना बोले चाय भी मिल गई। माँ भी नहीं है यहाँ पर कि कोई प्रेशर डालने वाला नहीं, आखिर बात क्या है।
आशीष चाय पीते पीते किचन में आ जाते हैं और सौरिता को देखते ही उसे पीछे से बाहों में भर लेते हैं। सौरिता कुछ सकपका जाती है और झटके से आशीष की तरफ पलट जाती है और कहती है, ए की तुम ये तुम की करोची? अपनी बंगाली भाषा में बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो? आशीष बोला, क्या बोल रही हो बंगाली में, मैं कुछ समझा नहीं सौरिता। सौरिता कहती है, तुम क्या कर रहे हो? तो आशीष कहता, कुछ नहीं, अपनी बीवी को बाहों में भर रहा हूँ। मेरी बीवी ने मेरे लिए इतनी अच्छी फिश करी बनाई, कल सुबह बिना बोले चाय पहुंचवा दी, इतनी अच्छी तो मैंने सोचा भी नहीं था। अपनी बीवी पर प्यार जताना क्या कुछ गलत सोच रहा हूँ क्या? तो सौरिता बोली, तुमको लाज नहीं आती? आशीष बोला, क्या यार, हिंदी में भी तो बोलो ना। सौरिता बोली, तुमको शर्म नहीं आती? आशीष कहने लगा, किससे शर्म करूंगा और क्यों, यहाँ कौन है? और मैं अपनी बीवी को ही तो बाहों में ले रहा हूँ, किसी और को तो नहीं। मुझे शर्माने की क्या ज़रूरत है, इसमें शर्माने वाली भी कौन सी बात है। सौरिता बोली, ठीक है, और आप जाके नहा लीजिए। आशीष का सारा रोमांच ठप हो गया और उदास मन लेकर कहता है, ठीक है ठीक है मैडम, जा रहा हूँ नहाने, उसके बाद ऑफिस और मेरा ब्रेकफास्ट रेडी कर दीजिए, आपको तो पता ही है मैं क्या खाता हूँ। आंसू आशीष जो खाने की टेबल पर आता है और खाना देखकर उसे बहुत अजीब लगता है। वह सौरिता को आवाज़ देता और कहता है कि सौरिता, तुम्हें पता है मैं क्या खाता हूँ? क्या लगा रखा है खाने की टेबल पर, पराठा और सब्जी। पता है ना मैं ब्रेड बटर जूस लेकर जाता हूँ सुबह सुबह, ये सब क्या है? तब काका कहते हैं, अरे साहब खा लीजिए, मैडम ने बड़े प्रेम से बनाया है आपके लिए। आज तो मैं खा लेता हूँ। आशीष कहने लगा, जो भी तुमने बनाया है वह सब मुझे खाना है, आगे से यह पराठा सब्जी चटनी मेरे लिए मत बनाना, यह कुछ मैं नहीं खाना खा सकता सुबह सुबह, प्लीज़ मेरे लिए सुबह ब्रेड बनाओ, जूस रख देना, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। आशीष ब्रेकफास्ट करके ऑफिस चला जाता है। तब तक तो सब कुछ जो बाकी चीज़ें में देखने लगता है, सब नॉर्मल लग रहा था, पर आशीष का मन नहीं लग रहा था। वह ऑफिस से ही अपनी माँ को फ़ोन करता है और कहता है, हेलो माँ, आप कैसी हो? तो और पापा कैसे हैं? तो आशीष की माँ कहती है, हाँ हाँ हम दोनों ठीक हैं, और तुम दोनों कैसे हो? तो आशीष कहता, हाँ माँ हम दोनों भी ठीक हैं, तो आपकी बड़ी याद आ रही थी माँ। तो माँ कहती है, हाँ बेटा हम दोनों लोग ठीक हैं, तुम्हारे पापा भी मैं भी, और हमने टाइम से खाना भी खा लिया था, पर तुमको आज मेरी इतनी याद क्यों आ रही है? कोई बात है बेटा तो बताओ।
आशीष कहता है, माँ वो सौरिता। माँ कहती है, क्या हुआ सौरिता को, ऐसा क्यों बोल रहे हो बेटा? सौरिता ठीक है ना, सब ठीक है ना, तुम दोनों ठीक हो ना? तो आशीष कहता, हाँ माँ सब ठीक है, पर माँ जब से हम यहाँ आए हैं सौरिता बहुत ही अजीब सा बिहेव करने लगी है, मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है। पता नहीं, आप तो खुद जानती हो कि सौरिता वेजिटेरियन है, यहाँ आते ही उसने फिश करी बना दी मेरे लिए, वह भी बहुत टेस्टी, और सिर्फ मेरे लिए नहीं बनाई थी मतलब। तो माँ कहने लगी, क्या मतलब है तेरा? तो वह कहने लगी, सौरिता ने फिश करी बनाई बेटा। उसके बाद अगले दिन माँ पूरे घर में कुछ गुनगुनाते हुए बंगाली गाना गाने लगी और फिर चाय भी उसने बहुत ही टेस्टी बनाई, सुबह सुबह बना दी। तो और सुबह सुबह चाय देना मुझे थोड़ा अजीब लग रहा है माँ, सौरिता नहीं है मेरे साथ, कोई और ही है ऐसा लग रहा है। कल रात को तो ज़्यादा ही अजीब बात हो गई माँ, इसलिए मैंने आपको फ़ोन किया है। कल रात को जब मैं उठा तो मैंने देखा कि सौरिता मेरे पास नहीं थी और जब मैं सौरिता को ढूंढने के लिए निकल पड़ा तो मुझे लोरी गाने की आवाज़ सुनाई पड़ी। मैं लोरी के पीछे पीछे जाते हुए सोचने लगा कि इस घर में तो कोई लोरी गाने वाली औरत है ही नहीं, लोरी गा कौन रहा है? यहाँ तो केवल मैं, मेरी पत्नी और गोपाल काका, औरतों में तो सिर्फ मेरी पत्नी सौरिता ही है। आखिर गाना कौन गा रहा है और लोरी इतनी रात को, वो भी? तो माँ मैंने जाकर देखा सौरिता लोरी गाकर किसी को सुला रही थी और फिर थोड़ी देर बाद वो मेरे कमरे में आई और कहने लगी, मैं अपनी बेटी को सुला रही थी। माँ मैं हैरान हो गया माँ, क्योंकि हमारी शादी को अभी एक साल भी नहीं हुआ है। सौरिता किस बेटी की बात कर रही है? मुझे लग रहा है माँ वह यहाँ आई है, खुश तो है लेकिन कहीं ना कहीं उसके मन में कोई ना कोई बात दबी है, वह डिप्रेशन का शिकार हो गई है या क्या पता, कुछ पता नहीं चल रहा माँ। माँ कहने लगी, अरे यह तो बहुत बड़ी बात है आशीष, तुम मुझे अब बता रहे हो। अच्छा यह बताओ, जिस घर पर तुम रह रहे हो तुम उसके बारे में सब कुछ जानते हो? आशीष कहने लगा, सब कुछ जानते हो से क्या मतलब है माँ? तो माँ कहने लगी, अरे बेटा मेरा मतलब उस घर में कभी कोई घटना तो नहीं घटी ना? ना बेटा कुछ हुआ तो नहीं है ना? क्योंकि सौरिता अचानक से बदल गई और अभी एक ही साल तो हुआ है तुम्हारे विवाह को। डिप्रेशन का तो कोई मतलब ही नहीं बेटा, तुम दोनों की लव मैरिज हुई है, यह भी नहीं है कि शादी को कई साल हो गए हों। हम और तुम लोग तो बच्चे तुम लोगों को नहीं हो रहे हो, तो हम तो इसलिए भी कुछ नहीं कह रहे क्योंकि अभी समय ही कितना हुआ है, इसलिए डिप्रेशन में चली गई हो। डिप्रेशन में जाने का तो कोई मतलब ही नहीं होता बेटा, सौरिता के पास तो कोई वजह ही नहीं है। तुम उस घर के बारे में छानबीन करो।
आशीष कहने लगा, क्या माँ, मैंने बेकारी आपको फ़ोन किया, आप ऐसी फालतू की बातें करती हो, ना जाने इस ज़माने की होकर भी आप ये बातें करती हो, क्यों घर में कुछ हुआ होगा? आपके कहने का मतलब है भूत प्रेत है जो मेरी सौरिता को तंग कर रहा है, आप भी ना माँ। तो माँ कहने लगे, अरे बेटा तुम गुस्सा क्यों होते हो? बेटा मैं तो यह बोल रही हूँ जो मुझे लग रहा था। ठीक है बेटा, मत करो छानबीन, कोई बात नहीं, हो सकता है डिप्रेशन ही हो, तुम जाओ वहाँ किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा लो सौरिता को। आशीष कहता, हाँ माँ, मुझे यही ठीक लग रहा है, माँ मुझे लग रहा है मुझे सौरिता को डॉक्टर को दिखा देना चाहिए। ठीक है, मैं रखता हूँ फ़ोन, देखता हूँ यहाँ पर कोई अच्छे डॉक्टर हो, साइकोलॉजिस्ट, तो उनको मैं सौरिता को दिखा दूँ और यह काम जितनी जल्दी हो जाएगा उतना अच्छा है, क्योंकि मुझे लग रहा है सौरिता में बहुत तेज़ी से बदलाव आ रहा है। आशीष ने बिना मन के जैसे तैसे उस दिन ऑफिस का काम ख़त्म किया, टिफिन खाया, उसके बाद ऑफिस का काम जैसे तैसे ख़त्म करके अपने घर आया। घर में कदम जैसे ही रखा था, आशीष की आंखें फटी की फटी रह गईं। आशीष बस देखता ही रह गया, उसे यकीन नहीं हो रहा था। उसकी आंखों के सामने सौरिता खड़ी थी, बंगाली साड़ी पहने, बड़ी सी सिंदूर की बिंदी लगाए, बड़ी बड़ी आंखों में मोटा मोटा काजल लगाए, होठों पर लाल लिपस्टिक, हाथों में हाथी दांत के सफ़ेद और लाल रंग के कड़े और कुछ चूड़ियाँ, पैरों में भारी पायल और भारी भारी गहने पहने हुए सौरिता उसके सामने खड़ी थी, जैसे उस कोठी की वही सेठानी हो। गले में हार, माथे पर मांग टीका, कानों में बड़े बड़े झुमके, कमर बंद चाबी। आशीष को यकीन नहीं हो रहा था यह सौरिता है, क्योंकि सौरिता को साड़ी पहनना बिल्कुल पसंद नहीं था। वह कंफर्टेबल ड्रेस पहनना पसंद करती थी, कभी कभी मौके पर साड़ी पहन भी लेती थी, ऐसा नहीं क्यों साड़ी बिल्कुल नहीं पहनती थी। उसे साड़ी पहनना बिल्कुल पसंद ही नहीं था। उसे साड़ी पहनना अच्छा लगता था, पर कभी कभी, रोज के लिए नहीं, और आज कुछ खास दिन भी नहीं था। और यहाँ तो सौरिता जो चाहे वो पहन सकती है, लेकिन यहाँ तो सौरिता साड़ी पहनकर खड़ी थी, वह भी बंगाली लुक में, और पूरा मेकअप भी उसका बंगाली था। आशीष को लग रहा था साथियों की कहीं सौरिता की शकल की कोई और ही औरत उसके सामने खड़ी है। आशीष को लगा कि सौरिता अपना कोई शौक पूरा करने के लिए इस तरीके से तैयार हुई है। उससे मन कर रहा होगा कि कोलकाता में रह रही हूँ, चलो बंगाली साड़ी भी पहन कर देखूँ मैं कैसी लगूंगी, बंगालियों के तरीके से तैयार हो गई।
बंगाली तो वह थी ही, आधी ही सही, पर फिर भी उसको थोड़ा अजीब लग रहा था। जो डॉक्टर की बात आशीष के मन में आ रही थी वह सौरिता से कैसे कहे, उस आशीष को समझ नहीं आ रहा था। उसे लग रहा था अभी मैं सौरिता से कहूँगा कि डॉक्टर को दिखाने चलना है तो पूछेगी डॉक्टर को दिखाने चलना है, कौन से डॉक्टर को दिखाने चलना है, और जब पता चलेगा कि दिमाग के डॉक्टर को दिखाने जाना है तो और पीछे हटेगी, पता नहीं जाएगी या नहीं, कैसे बिहेव करेगी, किस तरीके से, पता नहीं, समझ नहीं आ रहा। आशीष इसके बारे में बिल्कुल अनुमान नहीं लगा पा रहा था। कुछ खकारते हुए आशीष अंदर घुसा और काका गोपाल को आशीष जो काका पानी लेकर आए आशीष के लिए और खाने के लिए कुछ ले आए। आशीष ने पानी पिया और सौरिता को बैठने को कहा। सौरिता भी मुस्कुराकर आशीष को देख रही थी, पूछ रही थी, क्या हुआ जी, आप बड़ा अजीब बिहेव कर रहे हैं, कोई बात है क्या, कुछ बात करनी है क्या? आशीष बोला, तुम ठीक हो ना? और तो वह कहने लगी, हाँ मैं ठीक हूँ। सौरिता कहने लगी, आप भूल गए ना, मैं सौरिता नहीं पारो हूँ। हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और क्या हुआ? आशीष सौरिता आशीष कहने लगा, वो मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, कल हमें एक डॉक्टर से मिलने जाना है, तो तुम मेरे साथ चलोगी? सौरिता बोली, क्या हुआ, कौन से डॉक्टर के पास चलना है, आप मुझको बताइए, मैं मदद कर सकती हूँ, तो घर पर ही कर देते हैं इलाज। आशीष बोला, नहीं नहीं, डॉक्टर के पास चलना है तो कल तैयार रहना, कल ग्यारह बजे तक की अपॉइंटमेंट मैंने फिक्स कर दी है, कल डॉक्टर के पास चलना है, यहाँ पर क्लिनिक थोड़ा दूर है तो सुबह निकलना पड़ेगा हम दोनों को। सुबह सुबह जो सौरिता आशीष दोनों तैयार होकर डॉक्टर के क्लिनिक के लिए निकल गए। सौरिता जब तैयार होकर बाहर आई तो आशीष उसे देखता ही रह गया, क्योंकि आशीष को लगा था कि सौरिता अभी फटाफट से कोई सूट पहनेगी और चलने को तैयार हो जाएगी। पर सौरिता ने साड़ी पहनी हुई थी बंगाली तरीके से, बड़ी सी गोल बिंदी लगा रखी थी, कानों में बड़े बड़े झुमके, गले में मंगलसूत्र, हाथों में चूड़ियाँ और कुछ ढीला सा जूड़ा बना रखा था जो कि उस पर बड़ा सुंदर लग रहा था। हल्का सा मेकअप, गाढ़ी लाल रंग की लिपस्टिक, आंखों में मोटा मोटा काजल, सब कुछ आशीष ने नोटिस किया। पहले आशीष जो सौरिता को इतना नोटिस नहीं करता था, सौरिता कभी तैयार ही नहीं होती थी। हालांकि आशीष को सजी संवरी औरतें बहुत अच्छी लगती हैं, पर सौरिता कभी तैयार ही नहीं होती थी। सौरिता को सजना संवरना पसंद नहीं था। सौरिता जब किसी को इतना तैयार होते देखती थी, साड़ी पहने गहने पहने, तो उसे लगता था कि कोई कैसे इतना तैयार हो सकता है। उसका कहना था कि उसे यह बहुत ही असहज लगता है, बहुत ही अनकंफर्टेबल उसे फील होता है।
अगर उसे पहनना पड़े तो वह कभी भी इस तरीके से तैयार नहीं होगी। हाँ, बहुत ज़रूरी हुआ तो होगी बस, नहीं तो किसी त्योहार के समय जो सौरिता तैयार नहीं होती थी। मेकअप से तो सौरिता कोसों दूर भागती थी। मेकअप के नाम पर सौरिता खाली क्रीम लगा लेती थी, काजल और हर, हल्के से रंग की कोई लिपस्टिक और काजल भी बहुत हल्का हल्का। सौरिता कहने लगी, आशीष से क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हो? आशीष कहने लगा, नहीं वह कुछ नहीं, बस तुम बहुत अच्छी लग रही हो। सौरिता बोली, धन्यवाद, अब चलें जल्दी से। आशीष बोले, नहीं नहीं चलो, चलना है कि नहीं चलना? सौरिता ने पूछा। आशीष बोले, अरे नहीं चलो। सौरिता जब चलकर आने लगी तो उसकी पायल बजने लगी। उसकी पायल की घुंघरू की आवाज़ बहुत ही मधुर और बहुत ही तेज थी, जैसे किसी ने भारी पायल जो खूब सारे घुंघरू वाली पहन रखी हो, जैसे नई नई दुल्हन पहनती हैं। सौरिता तैयार भी थी कुछ नई नई दुल्हन की तरह ही, और आकर गाड़ी में बैठने वाली थी कि देखती है काली बिल्ली उसका रास्ता काट कर चली गई। सौरिता कहती है, उड़ी बाबा, एक ही हो गया, ये तो चलिए अब अशुभ है। आशीष ने कहा, कहाँ शुभ, क्या अशुभ, क्या हुआ? सौरिता बोली, अरे एक काला बिल्ली हमारा रास्ता काट कर चला गया। तो आशीष बोला, ओ यह शुभ अशुभ कुछ नहीं होता सौरिता, और तुम कब से ये सब मानने लगी हो? तुम तो सब नहीं मानती हो। और काली बिल्ली अपने रास्ते जा रही थी यार, तुम और मैं अपने रास्ते जा रहे हैं। सौरिता बोली, नहीं नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, हम नहीं जाएंगे। आशीष बोला, क्या यार सौरिता, मैंने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले लिया है, अब नाटक मत करो, जाना जरूरी है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि चलना है। सौरिता मान गई और गाड़ी में बैठ गई और आशीष भी आकर सौरिता की बगल में बैठ गया और ड्राइव करने लगा। दोनों लोग कुछ दूर ही निकले थे कि गाड़ी खराब हो गई, स्टार्ट ही नहीं होती। गाड़ी उसी घर के मालिक की थी और आशीष नेविगेशन के जरिए अपनी वाइफ को डॉक्टर के क्लिनिक लेकर जा रहे थे। सौरिता बोली, आप हमारा बात नहीं माना ना, देखो क्या हुआ, गाड़ी खराब हो गया, हम बोला था कि आज शुभ नहीं है, बिल्ली हमारा रास्ता काटा है, आज नहीं जाना चाहिए, तब हमारा बात मानता ही नहीं है आप। आप तो बस जो आपको सही लगता वही करता है, हमको भी बोल दिया अपने साथ आने को, अब बताओ हम दोनों फंस गया ना, कैसे जाएगा और कहाँ जाएगा? अब घर जाना है कि डॉक्टर के क्लिनिक जाना है आपको? आशीष ने एक टैक्सी हायर करती है और क्लिनिक चलने को कहा। तो सौरिता कुछ गुस्सा रहती है और कि अभी मना किया पर यह आदमी है कि मानता ही नहीं, अभी बोला कि शुभ नहीं है, अब और क्या होना बाकी, क्या चाहता है कि ज़्यादा कुछ गड़बड़ हो जाए। कुछ ही दूर निकले होते हैं कि सौरिता अपने होश में आ जाती है और कुछ अजीब रिएक्ट करती है, जैसे कि सौरिता तो जानती ही नहीं थी वह कहाँ जा रही है।
सौरिता कहती है, आशीष हम कहाँ जा रहे हैं? हमें तो अभी कोठी के सामने खड़े थे ना, ये कहाँ लेकर जा रहे हैं आप मुझे? आशीष हंस देता और फीकी हंसी और क्या, और कहता है यार सौरिता तुम भी मजाक करती हो, एक्टिंग कर रही थी क्या अब तक? सौरिता कहती है क्या मतलब, मैं कुछ समझी नहीं, मैं क्या कह रही हूँ? मैं तुमसे पूछ रही हूँ ना यार, हम लोग तो उस कोठी के सामने थे, वापस कार में क्या कर रहे हैं? तो आशीष कहता कुछ नहीं, हम लोग एक डॉक्टर के क्लिनिक जा रहे हैं। सौरिता कहती है डॉक्टर के क्लिनिक पर? पर वह क्यों आशीष, हम डॉक्टर के क्लिनिक क्यों जा रहे हैं, किसकी तबीयत खराब है? आशीष कहता मेरी तबीयत कुछ खराब है तो डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले ली है, बस वहीं जा रहे हैं। सौरिता कहती है ओके। टैक्सी ठीक क्लिनिक के सामने जाकर रुकती है। टैक्सी वाला जो अपने पैसे लेता और चला जाता है।